कि कल के दिन BANKNIFTY में जो एक बड़ा फॉल आने की आशंका है उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है और आज के दिन हम लोगों ने जो 225 के पुट ऑप्शन को 350 में भेजा और 100% का एक्यूरेसी आज के सभी अपडेट्स में अचीव किया हुआ है, उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं BANKNIFTY का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने BANKNIFTY का स्पॉट का डेली का चार्ट लगाया हुआ है। कल के वीडियो में मैंने आपको ऑलरेडी अपडेट किया हुआ था कि नीचे की साइड पे अच्छा खासा बाइंग यहाँ पर देखने को मिल चुका है। तो जैसे ही मार्केट नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा ये सब बायर यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे और हम लोग सेल ऑन द राइज का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यहाँ पर यूज करेंगे। तो सेम तरीके से मैंने सेल ऑन द राइज का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज़ किया और यहाँ पर आज के दिन जो दोजी कैंडल बन चुका है ये कल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटअप बन चुका है। अगर कल के दिन मार्केट इस लेवल के नीचे निकलता है तो यहाँ पे बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो उसके लिए हमें 15 मिनट चार्ट के ऊपर जाना पड़ेगा। अभी आपके सामने मैंने 15 मिनट का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। अगर आप देखोगे तो ऊपर की साइड से हम लोगों को एक completely down sided momentum catch करने को मिला। इसके पीछे का लॉजिक मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जब आप इस लॉजिक को समझोगे और इसको LIVE MARKET में इंप्लीमेंट करना चालू कर दोगे तभी जाके आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। सबसे पहली बात, हम लोगों को पूरे दिन का मार्केट का मोमेंटम देखना पड़ेगा, तभी जाके हम लोग इसको समझ सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, फिर इस अपसाइड के मोमेंटम के बाद मार्केट ने डाउन साइड का एक अच्छा खासा मोमेंटम दिखाया और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक रेक्टेंगल पैटर्न बनाया हुआ था। इस रेक्टेंगल पैटर्न का मैंने फॉल्स ब्रेकआउट यहाँ पर आइडेंटिफाई किया और फिर इस ट्रेड को मैंने ले लिया। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ओपन इंटरेस्ट के डेटा में आपको क्लियर कट दिखाई दे रहे थे कि यहाँ पे रिटेल ट्रेडर के बाय के पोजीशन फंसे हुए हैं और यहाँ पर बड़े प्लेयर बड़े क्वांटिटी के साथ मार्केट में इंटर नहीं हो रहे हैं। जब तक आप मार्केट के साइकोलॉजी को रीड करना नहीं समझोगे तब तक आप प्राइस एक्शन का बेनिफिट नहीं उठा सकते। साइकोलॉजी में आपको कौन से पॉइंट के ऊपर फोकस करना है, पहला फोकस आपको करना है कि यहाँ पर बिग प्लेयर के ऑर्डर आ चुके हैं क्या, और सेकंड प्लेयर यहाँ पर रिटेल ट्रेडर अगर फंस फंस गए तो हम लोगों को कितना बेनिफिट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। यहाँ पर मार्केट जो था वो बहुत टाइम के लिए कंसोलिडेट कर रहा था और कंसोलिडेशन का जो ब्रेकआउट मार्केट में दिया हुआ था, यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट के डेटा में कुछ भी बड़ा चेंज नहीं आ रहा था, जो क्लियरली इंडिकेट कर रहा था कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ रिटेल ट्रेडर की वजह से ये बाइंग हो चुका है। तो जैसे ही मार्केट यहाँ से नीचे आना चालू होगा तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने डेली चार्ट के ऊपर पिछले दो तीन दिनों से बाय के पोजीशन बनाए रहेंगे, मोस्ट ऑफ द लोगों ने अपने पोजीशन को यहाँ पर लिक्विडेट कर दिया और लिक्विडेट करने के बाद फिर उन्होंने यहाँ पर सेल का पोजीशन ले लिया। तो ये कल के लिए बहुत ही अच्छा सेटअप बन चुका है। तो कल के दिन कैसे ट्रेड करना पड़ेगा इसको समझने के लिए हम लोगों को यहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल को मार्क करना पड़ेगा।
अभी आपके सामने मैंने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल को मार्क किया हुआ है। अगर आप इस सपोर्ट लेवल को ठीक से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इस लेवल को मार्केट ने मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है। जो भी लेवल मल्टीपल बार टेस्ट होता है, चाहे वो सपोर्ट का हो चाहे वो रेजिस्टेंस का हो, वहाँ पे क्या हो जाता है, पहली बार मार्केट ने यहाँ पर टेस्ट किया, यहाँ पर फ्रेश बायर ने एंट्री ले लिया। दोबारा जब मार्केट यहाँ पर नीचे आ गया तो यहाँ पर जितने लोगों ने बाय किया हुआ था उसमें से हाई प्रोबेबिलिटी रहता है कि मान लो एक्स परसेंटेज लोग यहाँ पर दोबारा बाय करने की कोशिश करते हैं। अगर यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो जाता है तो यहाँ पर तीसरी बार आने पे के बाद हम लोगों को एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बाइंग देखने को मिलता है। लेकिन ये बाइंग में अगर सच में ताकत रहती है, सच में मार्केट को ऊपर जाना है, तो नेक्स्ट टाइम मार्केट जो लो बनाता है वो इस प्रीवियस लो के ऊपर का लो यहाँ पर मार्केट बनाता है, जो हायर लो कहलाता है। अगर आप इस केस में देखोगे तो यहाँ पर जो लो मार्केट ने बनाया हुआ था उसको ब्रेक करके मार्केट ने यहाँ पर क्लोजिंग दे दिया है। तो ये हमें क्लियर कट इंडिकेट करता है कि मार्केट में अच्छे खासे सेल के पोजीशन अभी भी बने हुए हैं। तो कल के दिन मार्केट अगर यहाँ पर इस जोन में कहीं पे फ्लैट ओपन होकर नीचे की डाउन साइड को ब्रेक करता है, मतलब उनतालीस हज़ार दो सौ चौरानवे के लेवल को ब्रेक करता है, तो ये one of the best trading opportunity होगा। उस केस में हम लोग उनतालीस हज़ार तीन सौ का जो पुट है वो उनतालीस हज़ार तीन सौ के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। इसमें हमारा स्टॉप लॉस जो निकल के आएगा, यहाँ पे जो भी कुछ स्विंग हाई मार्केट बनाएगा वो एज अ स्टॉप लॉस की तरह यूज़ करेंगे। नीचे की साइड में हमारा जो टारगेट निकल के आ रहा है वो टारगेट उनतालीस हज़ार के लेवल के करीब का निकल के आ रहा है, मतलब एक बड़ा टारगेट कल के दिन हम लोगों को देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर डेली चार्ट के ऊपर भी बायर ट्रैप हो चुके हैं। और अगर आप इंट्राडे में पंद्रह मिनट का चार्ट देखोगे तो यहाँ पर भी अच्छे क्वांटिटी के साथ बायर्स ट्रैप हो चुके हैं और मोस्ट ऑफ द बायर लोगों का स्टॉप लॉस इसी लेवल के नीचे रहेगा, तो यहाँ से हम लोगों को एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। आज के दिन का अगर आप मार्केट के मोमेंटम को ठीक से देखोगे तो आपको यहाँ पर क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि आज के दिन मार्केट में क्या हुआ था। इनिशियली मार्केट ने एक अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, फिर एक डाउन साइड का मोमेंटम दिखाया। तो मतलब ऑलमोस्ट मार्केट जो था वो यहाँ पर मोस्ट ऑफ द टाइम जो था वो एक रेंज बाउंड सिनेरियो में फंस चुका था और फिर उसके बाद मार्केट ने एक फॉल्स ब्रेकआउट दे दिया। किन लोगों को फॉल्स ब्रेकआउट आइडेंटिफाई करने में दिक्कत है मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं उसका सोल्यूशन आपको बता दूंगा। जब भी मार्केट में ब्रेकआउट आता है तो ब्रेकआउट के समय आप लोगों को कौन सी चीज़ें देखनी है, आप लोगों को दो चीज़ें देखनी है। सबसे पहली चीज़ देखनी है कि यहाँ पर विथ वॉल्यूम के साथ ये ब्रेकआउट आया है क्या। सेकंड चीज़ आपको देखनी है कि यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट के डेटा में चेंज हुआ है क्या। कभी-कभी क्या हो जाता है, आप लोग सिर्फ और सिर्फ वॉल्यूम के ऊपर फंस जाते हो और इस ब्रेकआउट को ठीक से आइडेंटिफाई नहीं कर पाते। अगर वॉल्यूम बढ़ रहा है और ओपन इंटरेस्ट का डेटा भी बढ़ रहा है तो हाई प्रोबेबिलिटी रहता है कि ये ब्रेकआउट वर्क हो सकता है। अगर यहाँ पे सिर्फ वॉल्यूम बढ़ रहा है और ओपन इंटरेस्ट का डेटा नहीं बढ़ रहा है तो यहाँ पे हाई प्रोबेबिलिटी होता है कि ये फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है। अगर ये कंसेप्ट आपको समझ में नहीं आया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि आपको कौन सा पॉइंट समझ में नहीं आया है, तो उसके ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको एक्सप्लेनेशन दे दूंगा।
सेकंड पॉइंट आपको कौन सा देखना है, ये हो गया फर्स्ट पॉइंट ब्रेकआउट को ठीक से आइडेंटिफाई करने का। सेकंड पॉइंट आपको देखना है कि मार्केट में उतना स्पेस अवेलेबल है क्या। मान लो कि कौन से भी लेवल को मार्केट अगर ब्रेक करता है तो ब्रेक करने के बाद उसको ऊपर की साइड में उतना स्पेस अवेलेबल रहना चाहिए मूव करने के लिए। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इस ब्रेकआउट के बाद ऊपर की साइड में ये हमारा पहला रेजिस्टेंस लेवल आ रहा था, ये हमारा सेकंड रेजिस्टेंस लेवल आ रहा था। मतलब यहाँ पर ये दोनों रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर हाई प्रोबेबिलिटी थी कि दोबारा मार्केट सेलर आ सकते हैं और उस तरीके का ओपन इंटरेस्ट का डेटा भी कंफर्मेशन दे रहा था। तो यहाँ पर बाय करने में कुछ भी पॉइंट नहीं था। ये सभी पॉइंट को अगर आप क्लब करोगे तभी जाके आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे, अदरवाइज आपका जो स्ट्रगल है वो स्ट्रगल कंटिन्यू रह सकता है। अभी मैंने आपको एक best trading opportunity bank Nifty में कल के दिन का बता दिया। सेकंड बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कहाँ पे मिल सकता है? अगर कल के दिन मार्केट गैप अप के साथ ओपन हो जाता है और इस लेवल के करीब मतलब उनतालीस हज़ार छः सौ पचास के लेवल के करीब प्लस माइनस बीस पच्चीस तीस पॉइंट आप पकड़ लेना। यहाँ पर ओपन होने के बाद यहाँ पर कोई शूटिंग स्टार जैसा कैंडल या इस तरीके का प्राइस एक्शन पैटर्न बनाता है तो उस केस में हम लोग उनतालीस हज़ार सात सौ का जो पुट है वो उनतालीस हज़ार सात सौ के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। बाय करने के बाद हमारा स्टॉप लॉस कौन सा रहेगा, यहाँ पर जो भी कुछ स्विंग लो बना, स्विंग हाई बना रहेगा वो स्टॉप लॉस की तरह हम लोग यूज़ करेंगे और इसका टारगेट जो निकल के आ रहा है, जो क्लोजिंग प्राइस है वो हम लोग एज ए टारगेट की तरह यूज़ करेंगे। अभी इस ट्रेड के पीछे का लॉजिक मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। मार्केट में मैंने आपको पहले बता दिया कि डेली चार्ट के ऊपर अच्छे खासे बायर अभी भी ट्रैप हुए हुए हैं। प्लस आज के दिन इंट्राडे में जो भी लोगों ने यहाँ पर बाय के पोजीशन बनाए रहेंगे तो उसमें से सभी बायर अभी तक निकले नहीं है, उसमें से कुछ बायर लोगों का स्टॉप लॉस इस लेवल के नीचे का रहेगा। अगर कल के दिन मार्केट ऊपर ओपन हो जाता है तो उनको एक राहत मिलेगी और वो अपने पोजीशन को कम से कम लॉस के साथ लिक्विडेट करने की कोशिश करेंगे। प्लस यहाँ पर जितने भी लोगों ने आज के दिन सेल के पोजीशन बनाए रहेंगे उसमें से ज़्यादातर लोग अभी भी सेल के पोजीशन को होल्ड किए हुए हैं। क्यों होल्ड किए हुए हैं? क्योंकि आज का जो क्लोजिंग हम लोगों को मिल चुका है वो क्लोज हम लोगों को लो के करीब का मिल चुका है। तो कल के दिन दोबारा मार्केट अगर इस लेवल के करीब ओपन हो जाएगा और यहाँ पे कुछ सेलिंग टाइप का सिनेरियो डेवलप हो जाएगा तो वो लोग फिर से अपने पोजीशन को ऐड कर सकते हैं सेलिंग के। तो इसकी वजह से एक सेलिंग का प्रेशर हम लोगों को देखने को मिलेगा जो मार्केट नीचे लेके आ सकता है। अगर ये साइकोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करके अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। जैसे ही इस तरीके का कोई अच्छा अपॉर्चुनिटी डेवलप हो जाएगा मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी देख लेते हैं कि निफ्टी में किस तरीके का सिनेरियो डेवलप हो चुका है और निफ्टी में कौन से लेवल के ऊपर हमें बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा। जो लोगों ने निफ्टी के वीडियो को मेरे कल के देखा रहेगा वो लोगों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को पॉज कीजिए और वीडियो को पॉज करने के बाद मुझे बता दीजिए कि ये सिंगल कैंडल का इंटरप्रिटेशन क्या आ रहा है। तो आने वाले वीडियो में मैं आपको सहायता करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आप सिंगल कैंडल एनालिसिस कर पाए, जो आपको आने वाले समय में एक अच्छा बेनिफिट दे सकता है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मार्केट ने एक दोजी टाइप कैंडल बनाया हुआ है। जब भी मार्केट दोजी टाइप कैंडल बनाता है तो उसका इंटरप्रिटेशन ये होता है कि मार्केट में एक इंडिसीजन का फेज बना हुआ है।
अगर आप देखोगे तो मार्केट एक रेंज में फंसा हुआ है और रेंज के एंड में मार्केट ने एक धोजी टाइप कैंडल बनाया हुआ है। मतलब ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो पोजीशन है, यहाँ पर बड़े प्लेयर भी बड़ा क्वांटिटी में पोजीशन नहीं लेना चाहते, प्लस रिटेल ट्रेडर भी यहाँ पर अपना पोजीशन नहीं लेना चाहते हैं। तो उनके लिए वेटिंग है एक ट्रिगर का। ये ट्रिगर हम लोगों को कहाँ पे मिल सकता है ये आपको समझ में आना चाहिए। मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, अगर आपको एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनना है तो आपको एक प्राइस एक्शन ठीक से समझ में आना चाहिए और अगर प्राइस एक्शन को ठीक से समझ में आना है तो आपको मार्केट का साइकोलॉजी समझ में आना चाहिए कि कहाँ पे जाके बड़े प्लेयर बड़े क्वांटिटी के साथ पोजीशन उठा सकते हैं। अभी यहाँ पर आपको क्लियर कट एक सिंगल कैंडल एनालिसिस बता रहा है कि यहाँ पर इंडिसीजन बना हुआ है और बड़े प्लेयर या फिर रिटेल ट्रेडर कब एक्टिव हो जाएंगे, जब मार्केट इस लेवल के नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा तब मार्केट में बड़े प्लेयर एक्टिव हो जाएंगे। तो one of the best trading opportunity हम लोगों को कहाँ पे मिलेगा, आज के दिन का जो मार्केट ने लो बनाया हुआ है वो एज ए ट्वीज़र लो करके बन रहा है। जो लोगों को ट्वीज़र लो का कंसेप्ट समझ में आ जाता है वो एक कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, तो बाकी लोगों को भी ट्वीज़र टॉप क्या होता है, ट्वीज़र बॉटम क्या होता है वो समझ में आ जाएगा। जो लोगों को नहीं समझ में आएगा हम लोग उनके लिए दोबारा एक्सप्लेन करके बताएंगे। ये YOUTUBE का जो माध्यम है आप नॉलेज शेयरिंग के लिए इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, बाकी लोग पढ़ के भी उनका नॉलेज बढ़ जाएगा। तो कल के दिन मार्केट जो है वो 16,917 लेवल के नीचे आ जाता है तो इमीडिएटली यहाँ पर सेल मत कीजिए। मार्केट को इस तरीके का कुछ प्राइस एक्शन पैटर्न बनाने दीजिए और मार्केट को 16,900 के नीचे सस्टेन होने दीजिए। मार्केट जब 16,900 के नीचे सस्टेन होना स्टार्ट हो जाएगा तो बड़ा फॉल हम लोगों को देखने को मिलेगा, जो मार्केट को 16,840 के करीब लेके जा सकता है। तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, 16,900 का जो पुट है वो 16,900 के पुट को यहाँ पर बाय करना प्रेफर करेंगे। इस पुट को यहाँ पर बाय करने के बाद स्टॉप लॉस कौन सा रहेगा, तो यहाँ पे जो भी कुछ मार्केट स्विंग हाई बनाएगा वो स्टॉप लॉस की तरह यूज़ करेंगे और नीचे की साइड में हमारा टारगेट जो निकल के आ रहा है वो 16,840 का टारगेट हम लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये हो गया अभी डेली चार्ट का एनालिसिस। डेली चार्ट में फ़िलहाल के लिए बाइंग का कोई भी सिनेरियो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। अभी देख लेते हैं कि इंट्राडे में कौन सा लेवल हमारे लिए बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी निकल के आ रहा है। अभी आपके सामने मैंने इंट्राडे का चार्ट लगाया हुआ है। इंट्राडे के चार्ट में अगर आप देखोगे तो इनिशियली मार्केट ने एक रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाया। इस रेंज बाउंड मोमेंटम को ब्रेक करने के बाद मार्केट ऊपर की साइड में सस्टेन नहीं हो पाया। इसी लेवल के करीब मार्केट ने ऑलरेडी तीन बार रिस्पेक्ट किया हुआ था और इसी लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट करके एक बड़ा डाउनफॉल हम लोगों को दिखा दिया है। अगर कल के दिन मार्केट इसी जोन में ओपन हो जाता है तो हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी कि मार्केट रेंज बाउंड रहेगा, क्योंकि यहाँ पर मार्केट ने कम्प्लीटली कंफ्यूजन स्टेट वाले पोजीशन बनाए हुए हैं। जितने आपको बाय के पोजीशन ओपन इंटरेस्ट के डेटा में दिखाई देंगे, ऑलमोस्ट सेम सेल के पोजीशन आपको ओपन इंटरेस्ट के डेटा में यहाँ पर क्लियर कर दिखाई देंगे। मतलब ये जो पुट कॉल रेशो का कंसेप्ट है ये यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो तो आपके लिए पिक्चर क्लियर हो जाएगा। तो हमारे लिए बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कब मिल जाएगा, अगर मार्केट इस लो को ब्रेक नहीं करता है और ऊपर की साइड में यहाँ पर जो मार्केट ने रेजिस्टेंस लेवल बनाया हुआ है, मतलब ये सत्रह हज़ार जीरो जीरो सत्तासी का जो लेवल बनाया हुआ है, इसको अपसाइड की तरफ तरफ मार्केट ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग सत्रह हज़ार सौ का जो कॉल है वो सत्रह हज़ार सौ के कॉल को यहाँ पर बाय करेंगे। यहाँ पर बाय करने के बाद मैं सिर्फ और सिर्फ आधे क्वांटिटी के मतलब हाफ क्वांटिटी के साथ ही मैं ट्रेड करना प्रेफर करूँगा, क्योंकि ये काउंटर ट्रेंड वाला ट्रेड हो जाएगा और जहाँ पे मैं क्वांटिटी हमेशा आधा रखता हूँ। मेरे लिए बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी कब डेवलप हो जाएगा, जैसा मैंने डेली चार्ट के ऊपर बताया हुआ था, वो मेरे लिए बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी डेवलप हो जाएगा। फिलहाल के लिए मार्केट ऑलरेडी सेलिंग पोजीशन में बना हुआ है। जो भी लोगों ने पुट के पोजीशन बाय किए रहेंगे उनको हाई प्रोबेबिलिटी है कि कल के दिन मॉर्निंग में ही आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। कितने लोगों ने पुट के पोजीशन को बाय करके होल्ड किया हुआ है, मुझे लाइक करने के बाद, वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। जैसे ही अच्छा अपॉर्चुनिटी आएगा मैं अपने इस फ्री वाले चैनल में आपको अपडेट कर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.